दीदी कितना पढ़ोगे? छोटे भाई के सवाल पर एकता ने मुस्कुरा कर कहा, बिट्टू किताबें तो मेरी जान हैं, तू भी अपना समय बर्बाद न कर, जा जाकर गणित की किताब ले आ, तुझे भी पढ़ा ही दूं। ना बाबा ना, मुझ पर ये जुल्म ना करो, कहकर बिट्टू भाग गया और एकता फिर से अपनी किताबों में डूब गई। इलाहाबाद में पली बड़ी एकता की सांसों में इलाहाबादी अमरूदों की खुशबू मिली हुई थी और जुबान में अमरूद सी मिठास। माँ बाबूजी के प्यार का संगम, घर में रोज ढेर सारे रिश्तेदारों का आना जाना, दीदी भैया से रूठना मनाना, खट्टे मीठे झगड़े और उनके पीछे छिपा ढेर सारा प्यार और अपनापन। जीवन की यही परिभाषा जानती थी एकता। दुख तो दूर से भी नहीं छू गया था उसे। स्वभाव से अंतर्मुखी एकता पढ़ाई में भी शुरू से बहुत होशियार थी। उसका एक ही सपना था, डॉक्टर बनना। फिर उस सपने के लिए उसने 9वीं कक्षा में आने के बाद से जी जान से मेहनत भी की थी। आखिरकार उसकी मेहनत रंग लाई और उसका चयन मुंबई के मेडिकल कॉलेज में हो गया। घर में खुशी की लहर दौड़ पड़ी। दूर दूर से रिश्तेदारों के फोन आने लगा। स्नेह के आंचल में पली बड़ी एकता घबरा तो बहुत रही थी, परिवार से दूर हॉस्टल में रहने के नाम पर, लेकिन अपने करियर के लिए जाना तो था ही। उसका सामान बांधा जाने लगा। माँ ने ढेर सारे लड्डू, अचार, पंजीरी आदि भी बांध दिए। क्या पता उनकी लाडली को वहाँ का खाना पसंद आए या ना आए। बाबूजी ढूंढ ढूंढ कर सामान लाकर रखे जाने वाले सामानों में इकट्ठा करने लगे। कई सामानों को उन्होंने ढूंढने के लिए पूरा इलाहाबाद छान मारा था। अरे आप लोग तो ऐसे तैयारी कर रहे हैं जैसे काला पानी की सजा हुई हो। हॉस्टल ही तो जा रही हूँ, वहाँ सब कुछ मिलता है, उसने डब्बे से एक लड्डू निकालकर खाते हुए कहा। तो लड्डू तो यही निकालकर खाना शुरू कर दिया और कहती है सब कुछ मिलता है। ये तो हमें भी पता है कि मिलता है, पर उसमें माँ का दुलार कहाँ होगा। माँ ने सर पर हल्की सी चपत लगाते हुए कहा और सभी की आंखें नम हो गईं। मुंबई नया शहर, नई पढ़ाई, नया जीवन। कभी माँ के खाने की याद आती, कभी भाई बहनों के साथ की शरारतों की, पर कभी पिता का विश्वास, परेशान क्यों होती हो, मैं हूं ना, मन को भिगो देता था। धीरे धीरे उसने खुद को संभाल ही लिया। कुछ लड़कियों से भी दोस्ती हुई, सब एक दूसरे की मदद करती। अब यही उसका परिवार था और इसी परिवार के सहारे पढ़ने और आगे बढ़ने का सपना पूरा करना था। हॉस्टल में तो नहीं, हाँ कॉलेज में उसे थोड़ी दिक्कत आती थी। कोएड जो था, अभी तक तो गर्ल्स स्कूल में ही पढ़ी थी वो। फिर इलाहाबाद शहर भी तो ऐसा ही था जहाँ खुलापन इतना नहीं था। भाई लोग भी थे जिनके साथ आना जाना हो ही जाता था। लड़कों को भैया के अतिरिक्त दोस्त भी समझा जा सकता है, ये उसकी परिभाषा में नहीं था।
लड़कों से बात करने में एक स्वाभाविक हिचक से गुजरती थी वो। उसी की क्लास में एक लड़का था सौरभ, अपने नाम की तरह अपनी हंसी की खुशबू लुटाता हुआ। सौरभ ने ही उसके आगे दोस्ती का हाथ बढ़ाया था, पर उत्तर में अपने में ही सिमट गई थी वो। कई बार सौरभ क्लास में उसके यूं शर्मा जाने की मिमिक्री भी करता। सब उसको देखकर हंसते और वो वहीं जमीन में गड़ जाती। कभी कभी जी करता कि बताए इन सबको, पर लिहाज था कि जाता ही नहीं था। खैर, समय के साथ वो लड़कों से थोड़ा थोड़ा बात करने लगी, पर सौरभ के सामने आते ही हकला जाती। आखिर ऐसा क्या था सौरभ में जो उसे उसकी तरफ खींचता था। इसी तरह पूरे 2 साल बीत गए। सौरभ रोज उससे मिलना और बात करना नहीं भूलता। सौरभ उसके सामने खुली किताब था और वो तहखाने में बंद डायरी। सौरभ की आंखों में प्रेम दिखता था और शब्दों में भी। उसका मन भी प्रेम के रेशमी एहसास से खुद को कहाँ मुक्त कर पा रहा था। क्लास में उनके दबे छुपे चर्चे होने लगे। एक समय ऐसा आया कि अकेले कमरे में भी सौरभ हमेशा साथ रहता, भले ही यादों के रूप में। मन पर एक मदहोशी छाने लगी। अपने में गुम खामोश रहने वाली लड़की का सौरभ से बात करने का सिलसिला कभी खत्म ही न होता। हालांकि उसकी बातों में कभी पढ़ाई होती, कभी इलाहाबाद, कभी माँ और परिवार। थर्ड ईयर के फाइनल सेमेस्टर के बाद की वो एक खास शाम थी जब सौरभ ने उसके साथ में कॉफ़ी पीने को कहा तो वो उसे रोज की बात समझकर चल दी। बातों ही बातों में सौरभ बोला, अरे मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा, तुमने मुझसे लव you कहा, I love you कहा। एकता ने हतप्रभ होते हुए कहा, अरे ऐसा कैसे, मैंने ऐसा तो नहीं कहा। सौरभ मुस्कुराया, तो अब कह दो ना। एक दिलकश हंसी के साथ प्रेम की स्वीकारोक्ति की पहली बयार की खुशबू वातावरण में फैल गई। अगले 2 साल प्रेम के दिन थे और प्रेम की रातें। वो एक दूसरे से घंटों बातें करते, साथ साथ घूमने जाते, एक दूसरे की तस्वीर खींचते, प्रेम पत्र लिखते। कॉलेज में उनके प्रेम के किस्से सभी को पता थे। कितनी बार ऐसा हुआ कि सौरभ ने उसके इतना नजदीक आना चाहा कि कोई दूरी ही न रह जाए, पर प्रेम की गंगा के इस बहाव में उसने अपनी मर्यादा की सीमाओं को कभी बह जाने नहीं दिया। वो दिन भी आया जब उन्हें डिग्री लेकर कॉलेज के फेयरवेल के बाद जब अपने अपने घर जाना था। विदाई की बेला में आंखों में आंसू भरकर उन्होंने एक दूसरे से वादा किया कि जल्द ही अपने माता पिता को मना लेंगे और हमेशा के लिए एक दूसरे के हो जाएंगे।
एकता इलाहाबाद लौट तो आई थी, पर वो मन सौरभ के पास ही छोड़ आई थी। उसने सौरभ से कह रखा था, पहले तुम अपने माता पिता से बात कर लेना, फिर मैं कर लूंगी। उसे विश्वास था कि उसके माता पिता उसकी पसंद से इनकार नहीं करेंगे। सौरभ ने भी तो हामी भरते हुए अपने माता पिता की शीघ्र स्वीकृति मिल जाने की बात कही थी। कहीं से कोई दिक्कत थी ही नहीं, पर मुंबई से कलकत्ता जाने के बाद न जाने क्यों हर फोन पर वो इस सवाल को टालने लगा था। धीरे धीरे उसके फोन ही कम आने लगे। वो फोन मिलाती भी तो फोन व्यस्त है का टेप किया हुआ मैसेज सुनाई देता। अब एकता के हिस्से में केवल इंतजार था। बिना सौरभ की राय जाने वो अपने माता पिता को भी अपने दिल की बात नहीं कहना चाहती थी। दिन भर घर में बात करने वाली एकता मौन रहने लगी। गुलाब के फूल सा चेहरा मुरझाने लगा। माँ पिताजी पूछते तो काम का प्रेशर बताकर बात टालती थी। हालांकि वो जानती थी कि हॉस्पिटल के लंबे घंटों की ड्यूटी भी उसे उतना नहीं थकाती जितना एक पल का ये ख्याल कि कहीं सौरभ उसे भूल तो नहीं गया, उसे थका देता। उसका फोन सौरभ उठाता नहीं था, खुद उसका फोन आता नहीं था। मन अनजानी आशंकाओं से घिरने लगा था कि सौरभ ठीक तो है ना। तो कभी वो खुद से ही प्रश्न करती कि कहीं वो धोखा तो नहीं खा गई प्यार में। कितने किस्से सुने थे प्यार में धोखे के। अपने विश्वास को बनाए रखने के लिए उसने कभी किसी कॉमन फ्रेंड से सौरभ के बारे में नहीं पूछा। कभी कोई फ्रेंड पूछता भी तो हंसकर कहती कि हमारी बात होती है। साल भर के लंबे इंतजार और आशा निराशा के मध्य झूलते मन को संभालने के बाद वो दिन भी आया जब एकता को मेडिकल कॉन्फ्रेंस के लिए कलकत्ता जाना था। पूरे देश से डॉक्टर बुलाए गए थे। उसे लग रहा था कि ईश्वर ने आखिर उसकी सभी दुआएं कबूल कर ली हैं। उसने सौरभ की पसंद के कपड़े और ढेर सारे गिफ्ट्स पैक किए और कलकत्ता की ओर रवाना हो गई। पल पल इंतजार को खत्म करने वाला वो सफर बेहद हसी था। वो सोच सोच के खुश हो रही थी कि मेडिकल कॉन्फ्रेंस में वो सौरभ के लिए कितना बड़ा सरप्राइज होगी, वो कितना खुश हो जाएगा। खुद ही रोमानी कल्पनाएं करती और खुद ही रोमांचित हो जाती। कलकत्ता पहुंचने तक रात ज्यादा हो गई थी। उस दिन वो होटल में रुक गई। अगले दिन सौरभ से मिलने की सोच उसके मन की वीणा के तार बज रहे थे। कॉन्फ्रेंस दूसरे दिन थी। सुबह जल्दी तैयार होकर होटल लॉबी में उतरी ही थी कि वहां सौरभ बैठा दिखाई दिया। उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। पर ये क्या, उसके साथ बैठी औरत, मांग में सिंदूर, हाथ में चूड़ी, गले में मंगलसूत्र और गोद में बच्चा। क्या क्या सौरभ ने शादी कर ली?
मन आशंकाओं से कांप उठा। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ये उसका भ्रम ही होगा, ये उसकी कोई रिश्तेदार होगी। ये सोचकर उसने खुद ही अपने मन को दिलासा दी। तभी सौरभ का एक दोस्त उसके पास आया। सौरभ ने उससे धीमे से कुछ कहा। प्रत्युत्तर में उसने जोर से उस औरत की तरफ देखकर कहा, यार सारी दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की से तो तूने शादी कर ली, अब मुझे तो कुंवारा ही रहना पड़ेगा। उनकी तेज हंसी में एकता की हिचकी की आवाज दब गई। हंसी की आवाज से सोता हुआ बच्चा कुनमुनाया। शायद वो भूखा था। बच्चे को लेकर सौरभ की पत्नी टॉयलेट की तरफ चली गई। एकता के जी में आया कि अभी जाकर सौरभ से पूछे कि उसने उसके साथ धोखा क्यों किया। तभी सौरभ के शब्द उसके कानों में पड़े, जानते हो सुमित, सर्वमिष्ठा मेरे बचपन का प्यार है। हम बगल ही बगल रहते थे, 8वीं तक साथ पढ़े, फिर उसने ह्यूमैनिटी चुना और मैंने विज्ञान। पर उसको पाने की एक तमन्ना हमेशा दिल में रही। हालांकि हम दोनों में से किसी ने इजहार नहीं किया था, पर जब डिग्री लेकर यहाँ आया और माँ ने शादी के लिए पूछा तो मेरे दिमाग में पहला ख्याल सर्वमिश का ही था। अच्छा, और वो एकता जिसके साथ तुम्हारे प्यार के चर्चे मेडिकल कॉलेज पार कर हमारे इंजीनियरिंग कॉलेज में भी तैर रहे थे? सुमित ने आश्चर्य करते हुए कहा। यार वो तो टाइम पास था, तुम तो जानते ही हो कि मेडिकल कॉलेज की लाइफ कितनी बोरिंग होती है। बस यूं ही उसके साथ कट ही गई। मैंने कोई कमिटमेंट नहीं किया था, पर वो थोड़ा सीरियस हो रही थी, लिहाजा यहाँ आने के कुछ समय बाद से मैंने फ़ोन भी नहीं उठाया और ना ही पता किया कि उसने आगे क्या किया। उसने शादी की या अभी भी मेरे इंतज़ार में टसुए बहा रही है। कहते हुए सौरभ के चेहरे पर गर्व था। वाह हीरो, हम तो तुम्हें आशिक समझे थे, पर तुम तो नटवर लाल निकले। सबसे इंटेलिजेंट लड़की का दिमाग अपने काबू में कर लिया और सबसे खूबसूरत लड़की से शादी कर ली। हमारे इश्क में मरने वाले बहुत हैं, क्या करें? सौरभ ने आंख मारते हुए कहा। फिर से एक जोरदार ठहाका गूंजा। हमारे इश्क में मरने वाले बहुत हैं, क्या करें? सौरभ ने आंख मारते हुए कहा। फिर से एक जोरदार ठहाका गूंजा। अब आगे कुछ भी सुनना उसके लिए बर्दाश्त से बाहर था। अपने रूम के बिस्तर पर आकर वो गिर पड़ी। रोते रोते तकिया गीला हो गया। बेतहाशा पी नशे की हालत में चल दी अपने जीवन को खत्म करने। बड़का तल्ला के एक व्यस्त सड़क पर उसके लड़खड़ाते कदम जैसे भागती गाड़ियों से उसे कुचल देने की गुहार कर रहे हों, पर मौत उससे पिछले 10 मिनट से आंख मिचौली खेल रही थी। उस औरत ने एकता को उठाया। उसके पास से आती शराब की गंध से मामला समझ एक जोर का tamacha एकता के गाल पर मारा। मरने चली है मतलबी लड़की, माँ बाप भाई बहन किसी का ख्याल नहीं है तेरे को।
खुद तो मर जाएगी पर उनको रोने के लिए छोड़ देगी। अचानक से एकता को यह ख्याल आया, ओह, वो क्या करने जा रही थी? उसके लिए जान देने जा रही थी जिसको उसके होने न होने का कोई फर्क ही नहीं पड़ता, और वो उसके माँ बाप, भाई बहन, वो तो उसके लिए रोते रोते मर जाएंगे, शायद जिंदगी में कभी सामान्य न हो पाए। परिवार का ख्याल आते ही शर्मिंदा हुई एकता उस औरत से लिपट कर रोने लगी और आंसुओं के बीच अपनी कहानी सुना दी। वो औरत उसे अपने गाड़ी में बिठाकर अपने घर ले आई। एक चाल नुमा मकान में उसका भी एक कमरा था जिसे वो घर कह रही थी। नींबू पानी देते हुए उसने कहा, बहुत प्यार करती थी मैं अपने मर्द से, उड़ीसा से भागकर आई थी उसके साथ यहाँ। वो भी मुझसे बहुत प्यार करता था, पर मुझसे कहीं ज्यादा शराब से। यही किराए की गाड़ी चलाता था वो। एक दिन ये शराब उसको लील गई, वो मेरे साथ अपने बच्चों को भी छोड़कर भाग गया। दो जुड़वा बच्चे, जिनमें से एक पोलियो से अपाहिज, पैसे पैसे को मोहताज जिंदगी। क्या करती मैं, खुदकुशी कर लेती, बच्चों के साथ लेकर चली जाती दूसरे लोग। बड़ा आसान लग रहा था, एक झटके में सब परेशानियां खत्म। पर नहीं, मैंने जिंदगी की लड़ाई को चुना। मैं तो चली जाती, पर बच्चों का, सास ससुर का क्या होता। मैं उसी किराए की गाड़ी को चलाकर अपने बच्चे पालती हूँ, सास ससुर की सेवा करती हूँ। कभी भरपेट नहीं खाया, पर तसल्ली है जब ईश्वर के पास जाऊंगी तो आंख मिलाकर बात करूंगी। तूने जो जिंदगी दी थी ना, उसको पूरी मेहनत से जी कर आई हूँ, मुंह चुराकर भागकर नहीं आई रे तेरे पास। और तू क्या कहेगी? एक प्यार के धोखे में सारे रिश्ते, सारे कर्तव्य से अधूरे छोड़ के आ गई। फिर तो तू डॉक्टर है रे, कितनों की जान बचा सकती है, उनकी और उनके आंखों में खुशी की चमक दे सकती है। कभी सोचा है? एक अनपढ़ स्त्री से जीवन की सच्चाई जानकर एकता शर्म से पानी पानी होने लगी। ओह, वो ये क्या करने जा रही थी? उसे अपने माता पिता, भाई बहन, परिवार, नाते रिश्ते, सबके आंसुओं से भरे चेहरे दिखाई देने लगे। सबकी आंखों में एक ही सवाल था, एकता तूने ऐसा क्यों किया? आखिर हमारे प्यार में क्या कमी थी? सारा क्रोध, अपमान आंसुओं में बहने लगा। वो होटल लौट आई। दूसरे दिन कॉन्फ्रेंस के लिए अच्छे से तैयार हुए। वहां उसने सौरभ की ओर बस एक हल्की सी परिचय वाली मुस्कान बिखेरी और अपने काम में लग गई। कॉलेज के शुरुआती दिनों की तरह एक बार फिर सौरभ उससे बात करने के लिए बेताब था, पर उसने ज्यादा तवज्जो नहीं दी और अपने काम में डूबी रही। उसे रह रहकर सौरभ का वही वाक्य याद आ रहा था, पता नहीं उसने शादी भी की होगी या नहीं, अभी भी मेरे याद में टसुए बहा रही होगी। हर बार उसका संकल्प और दृढ़ हो जाता। सौरभ एक एवरेज स्टूडेंट था, पर शुरू से ही पढ़ाई में धाकड़ रही एकता के डिस्कशन सुनकर सीनियर डॉक्टर्स बहुत प्रभावित हुए।
कई ने तो अपनी दलीलों में उसके पॉइंट्स भी शामिल कर लिए। सारे समय सौरभ बस उसे ही देखता रहा। शाम के डिनर में भी वो सौरभ से अकेले मिलने से कतराती रही, लेकिन जब वो सुमित व अन्य दोस्तों के साथ खड़ा था तो एकता अपने एक दोस्त से मिलने के बहाने वहां पहुंची। बातों ही बातों में उसने जता दिया कि उसे अपनी पसंद का जीवन साथी मिल गया है और कुछ समय बाद वो उससे शादी कर लेगी। अरे, हमने तो सौरभ के साथ आपके romance के बड़े किस्से सुने थे, सुमित ने चुटकी ली। ओ वो, एकता ने सौरभ की ओर देखकर हंसते हुए कहा, वो तो टाइम पास था। आप तो जानते ही हैं मेडिकल कॉलेज की लाइफ कितनी बोरिंग होती है। घर परिवार से दूर इतनी सारी पढ़ाई करने के लिए थोड़ा सा सॉफ्ट टच तो जरूरी है। लो जी, तो मैडम का भी टाइम पास था, सुमित ने फिर चुटकी ली। हंसते हुए एकता आगे बढ़ गई। थोड़ी दूर जाकर उसने पलट कर देखा, सारे दोस्त अभी भी हंस रहे थे और सौरभ के चेहरे पर कल के गर्व मिश्रित भाव के स्थान पर अपमान का भाव था, जैसे किसी ने जोरदार tamacha उसके गाल पर मार दिया हो।
उसकी आशा के विपरीत अचानक। कहानी सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।